हमारे देश को आजाद हुए 70 साल से भी जादा का समय हो चुका है और इन 70 सालों में हमारे देश में बहुत बदला हुए है अरे महगाई तो देखो ऐसे तेजी से भाग रही है जहसे कोई शिकारी इसके पीछे पढ़ गया हूँ खाने पीने की चीजों से लेकर पेट्रोल डीजल सभी के दाम तो आसमान शूर है और सरकार की ओर से महगाई को कम करने के लिए लगातार प्रयाज भी किये जा रहे है और महगाई तो भहिया आम आदमी की लाइफ पर बहुत असर डालती है जेब में कब पहिसे आते हैं और खतम हो जाते हैं पता भी नहीं चलता है लेकिन क्या कभी आपने सोचा है कि आज से 70-72 साल पहले यानि 1947 के दौर में हमारा देश कैसा रहा होगा उस समय चीजों की क्या कीमत रही होगी और क्या उस समय भी आज के दौर की जितनी ही महगाई थी 1947 के दौर में जाना वाकई में काफी रोवांचक होने वाला है तो चली आज की वीडियो में हम आपको ले चलते हैं सीधा 1947 के दौर लेकिन उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन धबा दीजेगा ताकि जब आप 1947 से लोट कर वर्तमान में आए तो आपको हमारे वीडियो मिल जाए चले चलते हैं 1947 के दौर देश के आजाद होने के इतने सालों के बाद अब हर चीज की महगाई बढ़ चुकी है लोगों की तनख्वाह और लाइफस्टाइल में काफी बदलाव आए हैं लेकिन आज से 70-72 साल पहले ऐसा नहीं था जो हमारा देश आजाद हुआ था तो उस समय देश में महगाई इतनी जादा नहीं थी आज की समय में समाने लोगों को जीवन निर्वाह करने में जितनी कटनाई होती है उस समय उतनी कटनाई नहीं होती थी अब अगर बात करें कि आखिरकार उस समय चीजों की कीमत क्या थी तो 1947 के दौर में देश में चीजों की कीमत जो रुपय, पैसे और आने में हुआ करती थी रुपया सबसे बड़ा हुआ करता था और उसके बाद आना और फिर उसके बाद आता था पैसा अब हो सकता है कि आज कल के लोगों ने पैसा तो सुना हो लेगे ना आना ये क्या होता है कोई आने जाने की बात नहीं हो रही है ये वो आना है जिसकी कीमत हुआ करती थी खेर एक रुपए की कीमत 16 आने के बराबर होती थी और एक आना 64 पैसे के बराबर होता था उस समय अमेरिकी करंसी डॉलर की कीमत भी काफी कम हुआ करती थी उस समय एक डॉलर की कीमत भारत के एक रुपय के बराबर हुआ करती थी यानि हमारा रुपया काफी मजबूत हुआ करता था और आज के समय में देखिए, बिना नोट के रोजाना उपियोग की जाने वाली वस्तूओं को खरीदना मुश्किल है, लेकिन उस समय एक रुपए में ही रोजाना उपियों की всего ही वस्तूओं खरीदी जा सकती थी, नोट की जरूरत ही नहीं पड़ती थी, जिसके बास नोट ह केवल 26 पैसे प्रती किलोग्राम की कीमत पर बिका करता था और आज के समय जहां चीनी 40 से 45 रुपए किलो बिकती है उननीस सो से तालिस के दौर में ये केवल 57 पैसे प्रती किलोग्राम में खरीदी जा सकती थी वर्तवान में पेट्रोल डीजल की कीमत आम लोगों की जेब पर बहुत असर डालती है और अकसर इसकी कीमत में बढ़ोतरी होती ही रहती है अब आज जहां दिल्ली जज़े शहरों में पेट्रोल की कीमत 69 रुपए प्रती लीटर है वहीं 1947 के दौर में केवल ये 25 पैसे प्रती लीटर में पेट्रोल बेचा जाता था वर्तमान में सभी के गरों पर गैस सिलेंडर का प्रयोग रसोई में होता है जिसके कारण कैरोसीन का उपयोग काफी कम हो गया है इसके बावजूद कैरोसीन की कीमत 80-85 रुपए प्रती लीटर है लेकिन अगर 1947 के दौर की बात करें तो सबके घर में रसोई के लिए कैरोसीन का उपयोग हुआ क करती थी अब आपको ये जानकर और हैरानी होगी कि उस समय पानी पुरी और चार्ट जैसे जंग फूर की कीमत काफी कम हुआ करती थी अब देखिए एक प्लेट चार्ट या एक प्लेट पानी पुरी एक आने में ही मिल जाया करता था सोची अब अगर हम ट्रैबलिंग के ख अब इस घोड़े गाड़ी से एक मील यानि उस समय क्या है मील चला करता था तो एक मील यानि कि 1.6 किलोमीटर की दूरी तै करने के लिए एक आने लिए जाते थे अब आज के समय में देखो हवाई यात्रा ऐसा लगता है कि बाप रे बाप बस ये रईसों के लिए लेगन उस समय एहमदबाद से मुंबई तक की हवाई यात्रा केवल 18 रुपे में पूरी हो जाती थी उस समय टाटा एयरवेज और अंबिका एयरवेज की प्रति दिन 13 फ्लाइट उडान भरती थी किताब कौबी की गीमत तो उस समय आज की तुलना में काफी कम हुआ करती थी तेन प्रतियों का बहुत महत्तु हुआ करता था उस समय 100 रुपे में एक रेडियो मिल जाय करता था अच्छी क्वालिटी के रैंड कोड की कीमत 2-5 रुपे होती और फिल्मों का प्रशलन तो उस समय भी था और आज के समय में थीटर में फिल्में देखने के लिए 200-500 रुपे खर्श करने पड़ते हैं न लेकिन उस समय केवल 40 पैसे से 8 आने तक में फिल्म की टिकट मिल जाती थी जाओ मजे करो इतने कम पैसे में खेर दोस्तों ये सब जानने के बाद हमें 1947 का दोर आज के तुलना में काफी चिल्लर जैसा लग सकता है लेकिन मानिये ऐसा नहीं था समय और परिस्थितियों के हिसाब से उस समय भी चीजों की कीमत उन लोगों के लिए आज के बराबर ही थी क्योंकि समय के साथ ना करंसी की कीमत में भी बतलाव किये गए आज के समय जो 1000 की वैल्यू है उस समय इतनी ही वैल्यू एक रुपए की हुआ करती थी और यही कारण था कि आज जो हम 1000 रुपए में खरीद सकते हैं उस समय हम एक रुपए में खरीद सकते थी उस समय भारत में लोगों की एवरेज सैलरी डेर सो रुपए से जादा नहीं होती थी और हमारे लिए ये वेतन काफी कम है लेकिन आज के समय के साथ तुलना करें तो 15 से 20 हजार रुपए के बराबर होता है उस समय लोग कम वेतन में ही कम खर्श के साथ आसानी से जीवन निर्वाह कर लेते थी क्योंकि आज के समय की तरह उस समय लोगों की लाइफ बहुत ज़ादा लग्जूरियस नहीं हुआ करती थी खरदी 2000 वेक्ति में केवल एक रेडियो हुआ करता था और ज़ादा दर लोगों की लाइफ स्टाइल भी ना बहुत ही सामान ने हुआ कर दी थी आज के समय की तरह उस समय एजुकेशन का खर्चा बहुत महगा नहीं था लेकिन लोगों में एजुकेशन के प्रती अवेरनेस भी बहुत कम थी उस समय लोग सीमिच चीजों में ही अपना जीवन निर्वाह करते थे इसलिए उनके खर्चे भी कम होते थे तो दोस्तों ये था 1947 का वो दौर जिसे हमारे पूरवजों ने जिया है और हम किताबों के जरिये उस दौर का एहसास करते हैं ऐसे ही रोमांचक और इंफोमेटिव वीडियों के लिए हमारे चैनल के साथ बने रहिए और मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में